Hello everyone, welcome to The Exam Hub. आज हम इस वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट one word substitution करेंगे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा फर्स्ट वर्ड है इंडिग्नेंट। इंडिग्नेंट, इंडिग्नेंट क्या होता है? एंग्री एट इनजस्टिस। अगर कुछ चीज़ गलत हो रही है तो उसके खिलाफ आवाज़ उठाने को हम बोलते हैं इंडिग्नेंट। आप गुस्से में हो क्योंकि कुछ रॉन्ग और कुछ अनफेयर हो रहा है किसी के साथ या कुछ भी, तो अन्याय के कारण क्रोध। इनडिस्पेंसेबल, नेक्स्ट वर्ड है हमारा इनडिस्पेंसेबल। इनडिस्पेंसेबल होता है that that without which one can't do, जिसके बिना कोई चीज़ नहीं होती, बहुत आवश्यक, जिसके बिना काम ना चल सके, हम उसको बोलते हैं इनडिस्पेंसेबल। इसका एग्जाम्पल है cars have been an indispensable part of our life. जो कार है आजकल हमारी ज़िंदगी का एक ऐसा हिस्सा बन चुकी है जिसके बिना हम नहीं रह सकते, तो मतलब कार के बिना हम नहीं रह सकते, तो इनडिस्पेंसेबल जिसके बिना हम नहीं रह सकते, that which, that without which can't do. Next है हमारा इन इंडिविजिबल। इंडिविजिबल, इंडिविजिबल होता है that which can not be divide, जिसको हम अलग डिवाइड नहीं कर सकते, सेपरेट नहीं कर सकते, अ-, अविभाज्य को हम बोलते हैं इंडिविजिबल। नेक्स्ट इनएलिजिबल, जो योग्य नहीं होता किसी भी चीज़ के लिए उसको बोलते हैं ineligible. Not suitable to be elected और selected under the rules. Elect-, elected मतलब जिसको आप सिलेक्ट नहीं कर सकते उसको आप बोलोगे इनएलिजिबल। जैसे आपकी कोई कंपनी और आपको कोई हायर करना है, तो जिसको आप हायर करें वो इनएलिजिबल है आपके कंपनी के अकॉर्डिंग, तो हम उसको बोलते हैं इनएलिजिबल, अयोग्य। Next inevitable. Inevitable incapable of being avoided, अटल, जिसे घटित होने से रोका ना जा, जा सके। कोई चीज़ होने वाली है और उसको रोक नहीं सकते हम, अटल है वो, उसको अवॉइड नहीं कर सकते किसी चीज़ को, तो इनएविटेबल होता है इनकैपेबल ऑफ बीइंग अवॉइडेड या जिसे घटित होने से रोका ना जा सके। The accident was the inevitable result of carelessness. जो वो एक्सीडेंट है वो एक इनएविटेबल रिजल्ट है केयरलेसनेस का, लापरवाही का।
अगर आप लापरवाह रहोगे तो उसका रिजल्ट हमेशा बेकार ही होगा, मतलब घटित घटित उस प्रॉब्लम को घटित होने से आप नहीं रोक सकते, उसको आप अवॉइड नहीं कर सकते। नेक्स्ट है हमारा inexcusable, that which can not be excused, जिसे सहन व क्षमा ना किया जा सके। कोई चीज़ जिसको आप माफ़ नहीं कर सकते, क्षमा नहीं कर सकते या सहन नहीं कर सकते, हम उसको बोलेंगे inexcusable. Any attack on innocent people is in inexcusable. कोई किसी भी इनोसेंट लोगों पे अगर आप अटैक करते हो या कोई अटैक होता है तो वो क्षमा करने लायक नहीं है, उसकी कोई आप उसका कोई एक्सक्यूज़ नहीं दे सकते कि आपने ये क्यों किया, तो वो इनएक्सक्यूजेबल है। नेक्स्ट इनएक्सप्लिकेबल, जिसका एक्सप्लेन नहीं कर सकते, इसके वर्ड में ही है एक्सप्ले एक्सप्ली एक्सप्लेन, तो इनएक्सप्लिकेबल जिसका आप एक्सप्लेन नहीं कर सकते। Next inexplicit, not definitely और क्लियरली एक्सप्रेड एक्सप्रेस्ड, जिसको आप एक्सप्रेस नहीं कर सकते, जिसके बारे में आप बता नहीं सकते, उसको हम बोलेंगे इनएक्सप्लिसिट। नेक्स्ट इनएक्सप्रेसिबल, इनएक्सप्रेसिबल मतलब that which can not be express in words, जिसको आप वर्ड्स में नहीं बोल सकते, मतलब कुछ ऐसी फीलिंग या फिर कुछ ऐसे थॉट जिसको आप शब्दों में बयान नहीं कर सकते। The news filled him with inexpressible joy, जो वो न्यूज़ सुन के उनको उसको इनएक्सप्रेबल एक्सप्रेसिबल जो जॉय हुआ जिसको वो बता नहीं सकता। जैसे आपको कभी कोई खुशी होती है तो आप उसको वर्ड्स में नहीं बोल पाते, अवर्णनीय। नेक्स्ट इनफॉलेबल, नेवर रॉन्ग, जो गलती ना करे उसको हम बोलेंगे इनफॉलेबल। फॉल्स, फॉल, फॉल्स से मतलब फॉल्स से बना है, फॉल्स मतलब गलत, इन मतलब नॉट, तो मतलब जो कभी गलती ना करे उसको हम बोलेंगे इनफॉलेबल। नेक्स्ट है हमारा इन्फेंटिसाइड। इन्फेंटिसाइड होता है किलिंग ऑफ एन इन्फेंट, किसी भी इन्फेंट शिशु हत्या करना को हम बोलते हैं infanticide. Next infectious, infectious a disease which spread through air and water, ऐसी बीमारी जो पानी और हवा से फैलती है हम उसको बोलते हैं इन्फेक्शियस। जैसे कोल्ड हो जाता है किसी को तो कोल्ड हवा के थ्रू उसके जो आप जैसे स्नीज़ करते हो, छींकते हो तो उसके ड्रॉपलेट्स हवा में चले जाते हैं, दूस, दूसरे बंदा जब उसको इनहेल करता है तो उसको भी कोल्ड हो जाता है या फिर स्नीज़ आने लगती हैं। नेक्स्ट है हमारा इनफ्लेमेबल। इनफ्लेमेबल होता है विच कैचेस फायर ईजिली, जो आसानी से जिसमें आग लग जाए हम उसको बोलेंगे इनफ्लेमेबल। नेक्स्ट इनइमिटेबल, इनइमिटेबल होता है इनकैपेबल ऑफ बीइंग इमिटेटेड, जो अनुकरणीय ना हो, जो इनकैपेबल ऑफ बीइंग इमिटेटेड मतलब जिसकी कॉपी ना करी जा सके। इमिटेट करना होता है नकल करना, तो जिसकी नकल ना करी जा सकते हम उसको बोलेंगे inimitable. Next insecticide. Insecticide a substance that kill insects, जो इंसेक्ट्स को मारते हैं उसको हम बोलते हैं इंसेक्टिसाइड्स। जैसे आजकल स्प्रेज आ रहे हैं इंसेक्ट्स को मारने के लिए, स्प्रे आप कर दोगे तो वो इंसेक्ट मर जाएंगे, तो हम उसको बोलेंगे इंसेक्टिसाइड। नेक्स्ट इंसॉल्वेंट। इंसॉल्वेंट होता है करप्ट और ऐसा पर्सन जिसका दिवाला जो कर्जे में डूब चुका है, तो हम उसको बोलते हैं insolvent. A person who is unable to be his pay his डेप्ट, जो अपने उसने जो कर्जा लिया है उसको पे नहीं कर पाता, जिसको जो चुका नहीं पाता, हम उसको बोलेंगे इंसॉल्वेंट। नेक्स्ट है हमारा इंसरेक्शन। इंसरेक्शन होता है बगावत करना, rising in arms against an establish government, जो आपकी सरकार है उसके विरोध में जाने को हम बोलते हैं इंसरेक्शन। देश के शासक या सरकार के विरुद्ध विद्रोह करने को हम बोलते हैं इंसरेक्शन। नेक्स्ट इंटरसीड। इंटरसीड होता है plead to obtain a favour to save someone else, सिफारिश करना, सिफारिश करना, बीच में पड़ना, बीच बचाव करना, इसको हम बोलते हैं intercede. He interceded in my behalf, उसने मेरी ओर से बीच बचाव किया, मतलब उसने मेरी तरफ से बीच बचाव किया। Plead to obtain a favour to save someone else, मतलब किसी और के लिए आप किसी के बीच में पड़ जाना, उसको बचाने के लिए, सिफारिश करने के लिए हम उसको बोलेंगे इंटरसीड। नेक्स्ट है हमारा इंटरसेप्ट। इंटरसेप्ट होता है रोकना, टू चेक और स्टॉप ऑन अ वे, एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाते व्यक्ति या वस्तु को पकड़ना या रोकना, इसको हम बोलते हैं intercept. Next intrigue conspire. Intrigue conspire होता है साजिश करना, मेक और कैरी आउट सीक्रेट प्लानिंग। एक ये सीक्रेट प्लान होते हैं लेकिन बुरी, मेनली किसी बुरी चीज़ के लिए। साजिश करना मतलब हम प्लान कर रहे हैं कुछ बुरा, सीक्रेट प्लान कर रहे हैं किसी के लिए, नेगेटिव वे में, नेगेटिव सेंस में यूज़ होता है intrigue and conspire. Next word है हमारा इंट्रोस्पेक्शन। इंट्रोस्पेक्शन होता है एग्जामिनेशन ऑफ सेल्फ थॉट और फीलिंग, आत्मनिरीक्षण करना।
गहराई से सोचना तथा अपने विचारों, भावनाओं आदि का परीक्षण करना। मतलब आप किसी सो, सोच में हो, आप सोच रहे हो कि आपने ऐसा क्यों किया, आप मतलब खुद से ही सेल्फ थॉट करना, उसको हम बोलेंगे इंट्रोस्पेक्शन। नेक्स्ट है इनविंसिबल। इनविंसिबल होता है that which can not be defeated, जिसको हराया ना जा सके। Invincible, that which can not be defeated, जिसको हराया ना जा सके। इनविजिबल, इनविजिबल होता है that which can not be seen, जिसको देखा ना जा सके। इन वल्नरेबल, वल्नरेबल होता है जिसको आप हार्म पहुंचा सकते हो, और इन वल्नरेबल हो गया जिसको आप हार्म नहीं पहुंचा सकते, तो incapable of being harmed. Next है इरेकनसाइलेबल। इरेकनसाइलेबल, इरेकनसाइलेबल क्या होता है? Impossible to find agreement between. लोग या उनके विचार और विश्वास इतने अलग कि उनमें सहमति ना हो सके। मतलब कोई बहुत अपोजिट पार्टीज़ हैं जिनकी सहमति नहीं हो सकती, इम्पॉसिबल है उनके बीच में अग्रीमेंट कराना, उसको हम बोलेंगे इरे इरेकॉन्सिलेबल, इरकॉन्सिलेबल। तो इररिपेयरेबल, इसको रिपेयर ना करा जा सकते, इसमें रिपेयर वर्ड है जिसको आप ठीक नहीं कर सकते हो। इररिपेयरेबल, इनकैपेबल ऑफ रिपेयर्ड, जिसको आप ठीक नहीं कर सकते हो। नेक्स्ट है irrevocable, that which can not be altered, अपरिवर्तनीय, जिसको आप चेंज नहीं कर सकते, जो आपने डिसीजन ले लिया है या फिर आपने कुछ कार्य, कार्य निर्णय ले लिया उसको आप अब बदल नहीं सकते, उसको हम बोलेंगे इरवोकेबल। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है हमारा आइटिनरेंट। आइटिनरेंट, आइटिनरेंट क्या होता है? घुमक्कड़, one who travel from places to places, जो एक जगह से दूसरी जगह पे घूमता रहता है हम उसको बोलते हैं आइटिनरेंट। नेक्स्ट है जर्नल। जर्नल क्या होता है? अखबार, एक न्यूज़पेपर और magazine that deals with a particular subject और प्रोफेशनल एक्टिविटी। एक जर्नल को हम बोलते हैं।
अखबार को हम बोलते हैं जर्नल। हमारा नेक्स्ट वर्ड है जक्स्टापोज। जक्स्टापोज होता है placing a thing beside another, दो व्यक्तियों या वस्तुओं को एक साथ रखना ताकि उनमें डिफरेंस दिखाया जा सके। एक के बाद एक चीज़ को रखना, ये ज़्यादातर यूज़ में आता है जब हम किसी चीज़ को आ, में डिफरेंस दिखा रहे होते हैं, तो हम उसको बोलते हैं जक्स्टापोज। नेक्स्ट है हमारा lagoon. Salt water lake separated from the sea by sand banks. Lagoon होता है खारे पानी की झील। खारे पानी की झील को हम बोलते हैं लगून। खारे पानी में सोल्ट होता है तो वो सोल्ट वाटर, यही salt water of lake separated from the sea, जो सी से अलग होता है, समुद्र के पास और चट्टान से घिरी हुई समुद्र ताल पर, तो हम उसको बोलते हैं लगून। नेक्स्ट है हमारा लेक्सिकोग्राफर। लेक्सिकोग्राफर होता है person who compiles a dictionary, शब्दकोश बनाने वाला, डिक्शनरी को कंपाइल करने वाला, मतलब जोड़ने वाला, बनाने वाले को हम बोलते हैं लेक्सिकोग्राफर। नेक्स्ट है हमारा लिंग्विस्ट। लिंग्विस्ट एक ऐसा पर्सन होता है जो काफ़ी सारी फॉरेन लैंग्वेज को बोलता है। Who speaks many foreign languages are linguist. Next logic. Logic तर्क, द साइंस ऑफ रीजनिंग, मतलब रीजनिंग। आप किसी भी चीज़ का तर्क बताते हो, उसके बारे में बताते हो कि ये क्यों हुआ और कैसे स्टार्ट हुआ, लॉजिक वाली चीज़ों को बोलते हैं, लॉजिक को बोलते हैं तर्क। नेक्स्ट मेडनहुड। मेडनहुड होता है the state of being unmarried, जो भी शादीशुदा नहीं होता, कुंवारा होता है, बेसिकली लड़की के लिए यूज़ किया जाता है। लड़की जब कुंवारी होती है उसको बोलते हैं maidenhood. Next mammals. Mammals animal which give birth to babies and feed them with their milk. ऐसे जानवर जो, जो अ, बच्चों को पैदा करते हैं और उनको दूध पिलाते हैं, मतलब वो एग नहीं देते, बेबीज़ देते हैं और they feed them with their milk. Next manuscript. Manuscript matter written with hand, जो भी चीज़ लिखी जाती है हाथ से लिखी जाती है उसको बोलते हैं manuscript. Martycide. Martycide killing of one's husband, अपने पति की हत्या करने का बोलते हैं मार्टीसाइड। नेक्स्ट मार्टियर। मार्टियर होता है शहीद, one who dies for a noble cause, जो शहीद हो जाता है, जो अपने देश के लिए अपनी जान दे देता है उसको हम बोलते हैं मार्टियर। नेक्स्ट वर्ड है हमारा Masque, a play or a dramatic performance in a words with music, dance and fine costumes. Dance drama, कोई किसी भी चीज़ का ड्रामा जिसमें गाने हैं, डांस है, कॉस्ट्यूम्स हैं, उनको हम बोलते हैं मास्क। नेक्स्ट मैसेकेयर। मैसेकेयर होता है killing of large number of peoples, बहुत सारे लोगों को मार देने को हम बोलते हैं मैसेकेयर। नेक्स्ट मटेरियलिस्ट। मटेरियलिस्ट होता है a person for whom money is the most important consideration, जिसके लिए पैसे से ज़्यादा कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, वो हर चीज़ में पैसा देखता है, उसको हम बोलेंगे मटेरियलिस्ट। नेक्स्ट मेटिन्स। मेटिन्स होते हैं मॉर्निंग प्रेयर, सुबह की प्रार्थना को हम बोलते हैं मेटिन्स। नेक्स्ट मैट्रीसाइड। मैट्रीसाइड होता है killing of one's own mother, अपनी माँ की हत्या को बोलते हैं मैट्रीसाइड। अभी जो हमने लास्ट पढ़ा था वो था मार्टीसाइड। मार्टीसाइड होता है अपने हस्बैंड को मारना, ये है मैट्रीसाइड। मैट्रीसाइड होता है अपनी माँ को मारना। मैट्रीमोनी मैरिज, मैट्रीमोनी भी होती है शादी। नेक्स्ट है हमारा maxim. Maxim a short statement, a short statement of general truth. कहावत, कहावत को हम बोलते हैं maxim. Next memento. Memento something kept to remember place और इवेंट। निशानी, किसी भी चीज़ की जो, कोई भी चीज़ अगर निशानी है जिसको आप दे, जिसको आपको देख के अपना पास्ट का, पास्ट की चीज़ें याद आती हैं, ऐसा इवेंट हुआ हो जिसको आप याद करते हो तो हम उसको बोलते हैं निशानी, मोमेंटो। नेक्स्ट मर्सिनरी। मर्सिनरी होता है one who acts only for money, किराए का, किराए का टट्टू। One who acts only for money, जो पैसे के लिए काम करता है। Next metamorphosis, complete change in appearance. कोई भी चीज़ कम्प्लीटली चेंज हो जाती है उसको हम बोलते हैं मेटामॉर्फोसिस। जैसे बटरफ्लाई है, वो लार्वा से, लार्वा के फॉर्म में होती है पहले, फिर वो बिल्कुल चेंज हो जाती है, बटरफ्लाई बन जाती है। मतलब वो मेटामॉर्फोसिस है, कंप्लीट चेंज है दिखने में, अपीयरेंस में, हम उसको बोलते हैं मेटामॉर्फोसिस। आज के लिए बस इतना ही। आई होप आपको वीडियो पसंद आई हो। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो please like, subscribe and share.